Summary of the Ghat of the Only World by Amitav Ghosh. Amitav Ghosh द्वारा एकमात्र विश्व का घाट आगा शाहिद के बारे में एक कहानी है जो लेखक के मित्र थे। लेखक जानता था कि उसका दोस्त लंबे समय तक जीवित नहीं रहेगा, इसलिए शाहिद अपने दोस्त से उसके बारे में लिखने के लिए कहता है जब वह मर जाएगा। लेखक को शाहिद के प्रति अपने वादे को निभाना चाहिए। लेखक और शाहिद दोनों ने एक ही विश्वविद्यालय में अध्ययन किया जो दिल्ली विश्वविद्यालय में है। अमिताव घोष द्वारा एकमात्र विश्व के घाट का सारांश। लेखक अमिताव घोष और कवि शाहिद अली थोड़ी देर के लिए दोस्त थे। शाहिद रक्त कैंसर से मर रहा था और उनकी दोस्ती खिलते थे जब उनमें से एक मर रहा था। एक दिन शाहिद ने अमिताव से उनकी मृत्यु के बाद उनके बारे में, उनकी कविता और कश्मीर के बारे में लिखने के लिए कहा। यह एक असामान्य अनुरोध था और काफी उलझन में दर्द था। अमिताव सहमत हुए। शाहिद की मृत्यु हो गई, बेहतर कहें उसकी आत्मा ने 8 दिसंबर को 2 बजे अपना शरीर छोड़ दिया। एक बेबुनियाद ने लेखक के दिमाग को भर दिया तो एक दोस्ती संक्षिप्त के परिणामस्वरूप इतना विशाल शून्य। दोनों शाहिद और शाहिद गवाह और शहीद मिश्रित और अनंत काल में पिघल गए। लेखक ने अपना वादा रखा। उन्होंने इस लेख को शाहिद अली केवल विश्व के घाट पर लिखा था। शाहिद एक कवि के रूप में। शाहिद या शाहिद अली एक कवि थे। अपनी कविताओं के माध्यम से, अपने मधुर शब्दों और तेजस्वी वाक्यों के माध्यम से उन्होंने मौत के साथ हाथ मिलाने के लिए जीने की स्वतंत्रता दी। इस तथ्य को बहुत अच्छी तरह से जानते हुए कि समय सीमित था, अली ने भारी जीवन शक्ति का खजाना निधि खोला और घोष को पुरानी यादों की रस्सियों के साथ बांध दिया। कश्मीर के शाहिद का प्यार। उनके शब्दों ने कश्मीर में रहने के दौरान राजनीतिक लावा की गर्मी का खुलासा किया। उनकी दोस्ती की इस छोटी अवधि के दौरान शाहिद ने एक स्पष्ट रूप से अलग कश्मीर के कुछ शानदार ब्रशस्ट्रोक छोड़े थे। यहाँ तक कि राजनीति और धार्मिक अभ्यास को अलग करने में एक दृढ़ आस्तिक होने के नाते उन्होंने अलगाववाद, अत्याचार और हिंसा को अलग कर दिया जो पहले से ही स्वर्ग को खो दिया था। जब उनके बचपन के बारे में श्रीनगर के कमरे में लॉइटर्ड, वह उत्साह से अपने माता-पिता के लिए इच्छाओं की इच्छा रखा। यह था, लेकिन अपने कमरे के अंदर एक छोटे से हिंदू मंदिर स्थापित करने के लिए। कश्मीर के जलते एटलस पर खड़े होने के समय भी वह फरीसैक नहीं थे।
समय बीतने के साथ, मूर्तियों और अन्य ट्रैपिंग्स उनकी माँ द्वारा खरीदे गए थे और उनके घर का सबसे निचला हिस्सा पवित्र स्थान एक मंदिर बन गया। इस तरह उनका घर हिंदू धर्म और इस्लाम का धार्मिक संगम बन गया। भोजन के लिए शाहिद का प्यार। यहाँ तक कि कैंसर के अपने अंतिम चरण के दौरान उनकी मृत्यु की पुष्टि करने वाली हर चीज के साथ। शाहिद भोजन का आनंद लेने में सक्षम था और भोजन के बारे में बात की थी। जब भी वहाँ एक पार्टी थी, तो उसने विफलता के बिना इसमें भाग लिया। यह उसकी भूख को खुश करने के लिए किया गया था या यह अपने साथियों को खुश करने के लिए था, हम नहीं जानते। शाहिद और कैंसर। शाहिद अली कैंसर के लिए एक मजाक की तरह था। उन्होंने इसे स्वीकार किया लेकिन कैंसर के लिए अपनी हार कभी नहीं भर्ती कराया। लगभग अंत तक, जैसे ही उनकी बीमारी से उनका जीवन भस्म हो रहा था, वह एक सतत कार्निवल का केंद्र था। एक अंतहीन भोजन, हंसी, भोजन और निश्चित रूप से कविता। उन्होंने जीवन को मनाया कि कोई भी सोच सकता था कि वह दिन प्रतिदिन मौत को पराजित कर रहा था, लेकिन मौत कोई विरोधाभास बनाता है। शाहिद कैंसर से पीड़ित था। खाते की शुरुआत में कुछ चौदह महीने जब वह कुछ भी नहीं देख सकता था, तो उसके शब्द एक चलती एपिटाफ दिखाई देते थे, मुझे आशा है कि इसका मतलब यह नहीं है कि मैं मर रहा हूँ। शाहिद और अमिताभ। अमिताभ ने अपना वादा रखा और दर्दनाक और निविदा यादों को छुपा कौशल के साथ खोला, जिसने खुद से भी अपना दर्द छुपाया। आगा शाहिद अली सब कुछ था, अमिताव घोष खो गया और इसलिए केवल विश्व का घाट उसे पुनर्जन्म करने के लिए लिखा गया है। उनकी अटूट दोस्ती में जीवन सांस लेने के लिए। धन्यवाद।